सो हाय दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो दोस्तों जैसा कि हम सबको पता है कि अब एक लो फेस जो है वो मुनावर भाई का Bigg Boss के घर में चल रहा है और एक लो फेस में ही जो है वो आपको अपने और परायों की जो है वो पहचान होती है। जिस तरीके से बहुत सारी चीजें जो है वो बाहर निकल कर आ रही हैं, क्योंकि एक इमोशनली सपोर्ट की आपको जो है वो एक जरूरत होती है। और हमने देखा है कि जब घर में किसी भी कंटेस्टेंट को इमोशनली सपोर्ट की जरूरत हुई है, चाहे वो अभिषेक हो, चाहे वो मनारा हो, चाहे वो ईशा हो, चाहे वो अनुराग ही क्यों ना हो, क्योंकि उनको पता है कि अनुराग दिल ही दिल में मुनावर भाई से बहुत नफरत करता है, लेकिन जब भी वो अकेला होता है तो मुनावर भाई जो है वो इमोशनली सपोर्ट के लिए जो है वो उसके साथ हमेशा जो है वो खड़े हुए नजर आते हैं। बट अब जब मुनावर भाई को इमोशनली सपोर्ट की जरूरत है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि घर के अंदर उनको वो इमोशनली सपोर्ट जो है वो बिल्कुल नहीं मिल रहा है, लेकिन बाहर मैं जानती हूँ कि मुनावर की जनता, मुनावर के फैंस, मुनावर के वॉरियर्स जो है वो हमेशा मुनावर भाई के लिए जो है वो खड़े रहे थे, खड़े रहे हैं और आगे भी जो है वो खड़े रहेंगे। इवन कल के इंसिडेंट की अगर मैं बात करूं तो घर के अंदर वो बंदा रात को भूखा सोया है, किसी के अंदर हिम्मत नहीं हुई, किसी के अंदर इतनी सी ह्यूमैनिटी नहीं आई कि जाकर पूछ सके कि मुनावर तूने खाना खाया है या नहीं खाया है। इवन मैं अगर यहाँ पर बात करूं रिंकू जी की, जो हमेशा मुनावर भाई के साथ जो है वो चिपकी रहती है, मुनावर ये कैसे, मुनावर वो कैसे, मुनावर मैं तुझे थप्पड़ लगा दूंगी अगर तूने ऐसा किया तो वैसा किया। कैप्टन बनने के बाद डेली आप जो है वो नाइट में कैप्टन रूम में जाकर मुनावर के साथ बैठकर सारी बातें डिस्कस करती हो। कल तुम्हारे अंदर इतनी ह्यूमैनिटी नहीं हुई कि तुम जाकर उस बंदे से पूछ सको कि मुनावर तूने खाना खाया है या नहीं खाया है। तो यहीं पर जो है वो अपनों की और परायों की पहचान होती है। मैं कहती हूँ ये सही हुआ मुनावर भाई के लिए, ये कहीं ना कहीं एक रियलिटी चेक है, क्योंकि वो अपना दिल खोलकर जो है वो हमेशा सबके लिए रख देते हैं और हमेशा जो है वो सबके पास पहुंच जाते हैं। तो आपको भी कहीं ना कहीं अब जो है वो मुनावर भाई अपनों की और परायों की यहाँ पर पहचान होगी। वहीं पर अगर मैं बात करूं कि घर के अंदर बेशक से अगर मुनावर भाई को इमोशनली सपोर्ट ना मिल रहा हो, लेकिन मुझे पता है कि मुनावर की जनता, मुनावर के वॉरियर्स अभी तक मुनावर भाई के साथ थे, हैं और आगे भी जो है वो रहने वाले, नो मैटर कि मेकर जो है वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या टीआरपी लेने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपको बता दूं कि ट्विटर पर जो है वो अनब्रेकेबल munawar faruqui जो है वो ट्रेंड चल रहा है। और अगर आप, आप अपनी बातें जो है वो अपना इमोशनल टच जो है वो मुनावर भाई तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप जो है वो पॉजिटिव ट्वीट्स करके Colors को टैग कर कर अपनी बातें जो है वो डेफिनेटली मुनावर भाई तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि अभी तक हमने जो है किसी को हाइप लेने नहीं दिया है और आगे भी जो है हम ये हाइप जो है वो किसी को लेने नहीं देंगे। और डेफिनेटली जब हमारी ये सारी चीजें सक्सेसफुल रहेंगी बाहर ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, तो हमारी बातें जो है वो मुनावर भाई तक किसी ना किसी तरीके से जो है वो वीकेंड के वार पर पहुंच ही जाएंगी। तो मैं बोलना चाहूंगी मुनावर की जनता, मुनावर के फैंस को अभी तक वो थके नहीं है और मुझे पता है कि आगे भी जो है वो थकने वाले हैं नहीं। तो इस अनब्रेकेबल munawar faruqui जो है वो ट्रेंड के अंदर आप लोगों को पार्टिसिपेट करना है, अपनी बातें जो है वो मुनावर भाई तक जो है वो पहुंचानी है। तो यही आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि अभी तक हम मुनावर भाई के साथ थे और आगे भी जो है वो हम मुनावर भाई के साथ ही यहाँ पर जो है वो रहने वाले हैं। बेशक से घर के अंदर उनके साथ कोई ना हो, लेकिन बाहर पूरी की पूरी मुनावर आर्मी जो है वो मुनावर भाई के लिए खड़ी हुई है। और मेकर्स को भी पता है कि टीआरपी किंग तो सिर्फ और सिर्फ munawar faruqui है।
ये Bigg Boss की हिस्ट्री का रिकॉर्ड है कि आज तक कभी भी किसी भी कंटेस्टेंट के नाम पर प्रमो काटा गया और चार दिन तक वो चीजें जो है वो एपिसोड में ना दिखाई गई। तो मुनावर मेकर्स को भी पता है कि सिर्फ एक मुनावर है जिसके नाम पर हम टीआरपी ले सकते हैं। ये रिकॉर्ड रहा है Bigg Boss की हिस्ट्री का कि आपने प्रमो काटा है और चार दिन तक वो चीजें जो है वो आपने एपिसोड में नहीं दिखाई है। तो अनब्रेकेबल munawar Faruqui ट्रेंड के अंदर आप लोग पार्टिसिपेट कीजिए और अपनी बातें जो अपना इमोशनल टच है वो मुनावर भाई तक जो है वो पहुंचाइए। बस यही आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि जल्द से जल्द इस ट्रेंड के अंदर आप लोग पार्टिसिपेट कीजिए। बेशक से घर के अंदर munawar Faruqui को इमोशनली कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, लेकिन बाहर मुनावर आर्मी मुनावर भाई के लिए जरूर खड़ी हुई है।